जहें दोस्तो, स्वागत है आपका हमारे Fun Fact Entertainment चैनल में दोस्तो आपको तो पता ही होगा कि हमारा Mars Mission की सफल रहा है जो कि हमारे इसरो के द्वारा इसे प्रशेपित किया गया था ये Mars Mission कैसे किया गया था, चलि जानते हैं आज उसके बारे में आगी रोज्टो सबसे पहले हम इश्रो के बारे में जानेंगे इश्रो दुनिया की सबसे अच्छी सेटलाइट लांच स्पेस एजेंशी है क्योंकि इशरू खास कर अपने तकनिक और अपने सस्ते तकनिक के लिए जान जाती है इशरू किसी भी Mars मिशन हो या मंगल मिशन हो चाहे चंद्रियान मिशन हो वो कोई भी मिशन हो उसे वो तकनिकी रूप से सफल बनाती है इस रूख किसी भी तरह कि जटिल इसपेस मिशन को सब्सक्राइब करने के लिए जान जाती है जैसे कि मार्स मिशन जी हाँ दोस्तों वैसे नासा भी है जो इन लगा हुआ है चाइना कभी अपना मिशन है सभी देशों की कंट्रिय अपने मिशन में लगे हुए लेकिन इस रोग की बात करें तो यह जटिल मिश्ट इस पेस मिशन को कम लागत में करने के लिए जाना जाता है और इनफेक्ट नासा भी इस रोग की मदब भी लेता है अपने सेटलाइट लाउंच करने के लिए आज बात हम कर रहे हैं मंगल मिशन की यानि मिशन मार्स मार्स और्बिटन मिशन मार्स और वीटन मिशन M.O.M. मंगल ग्रह के लिए भारत का पहला इंटर प्लेर निटरी मिशन पांच नुवंबर 2013 को पी एस एल्वी सी 25 पर लाउंच किया गया था इसरो सफलता पुर्वक मंगल ग्रह की कक्षा में एक अंत्रिच्यान भेजने वाली चौथी अंत्रिच एजेंसी बन गया है हाला कि डिजाइन के किये गई मिशन का जीवन 6 महिने कहीं है M.O.M. ने 24 सितंबर 2021 को अपनी कक्षा में 7 साल पूरे किये थे सामिल है मंगल ग्रह के चारो और मंगल ग्रह की कक्षा में प्रवेज करना कब्जा करना और कक्षा में चरण मंगल ग्रह की इस्तता की विशेष्टाओं को आकृति को विज्ञान को खनीच विज्ञान और मंगल ग्रह के वातावरण का अतियन करने के लिए M.O.M. में पाँच व्यग्यानिक पेलोड भेजे हैं क्या है ये व्यग्यानिक पेलोड आई जानते हैं ग्रहों के विकास और अतिरिक अस्थली जीवन के संदर्व में मंगल वैग्यानिकों के लिए गहरी द्रचस्पी का विशय बना हुआ है। मंगल ग्रह के बारे में हमारी समझ के आधार पर जिसे पहले शायद एक गर्म और गीला ग्रह माना जाता था। अब एक पतले वातावरन के साथ शुष्क होता दिख रहा है। यह विकास कैसी हुआ। यह सभी भी शोद का विशय है। इस प्रिश्ट्धोमी में भारतिय मंगल कक्षित मिशन में ऐसे ही पांच वग्यानिक पेलोट को वहन किया गया है। इनके नाम है पहला मार्श कलर कैमरा एम सीसी। दूसरा थर्मल इंफ्रारेड इमेजिंग स्पेक्ट्रोमीटर टी आइस। तीसरा है मंगल के लिए मिथेन सेंसर एम एसम। चोथा है मार्श एक्सफोर एक्स्रिक निट्रल कंपोजिशन एनलाइजर आई एस एनेच सीए। पांचवा है लाइन मैन अल्फा फोटो मीटर एले पी। क्या है मार्श कलर कैमरा मार्श कलर कैमरा और जेबी बायर पैटर्ण के साथ एक बहुमुखी और बहुँ उदेशी स्नैप्शॉट कैमरा है जो मंगल पर विविन रुपात्मक विशिष्टाओं को मैप करता है और मंगल और इसके वातावन की दृष्टी छव्यों को लाटनाओं के बारे में हमारी समझ को आगे बढ़ाने में हमारी मदद करेगी क्या है मिथेन सिंसर मंगल ग्रह के लिए मिथेन सिंसर मार्स के लिए मिथेन सिंसर एम एम एस शॉर्ट वेब इंफ्रारेड एस डब्लू एस आई आर छेट में काम करने वाले फेवरी पेरोट एरोट के फिल्टर है अधारित इफ्रेसिंग किया जाता है ऐसे ही एमेजिंग फैक्ट को जानने के लिए हमारे चैनल फंपैक्ट इंटेटेन्मेंट चैनल को सब्सक्राइब कर लाइक और शेयर करें